नमस्कार आप देख रहे हैं GBN 24 मैं हूँ आपके साथ अप्राजिता चलिए डुप करते हैं जहरखन की एक खबर पर खंसावा जिले के कपाली ओपी अंतरगत कपाली लकरी टॉल के पास बुदवार दो पहरी कधेर घायल अवस्था में सरक किनारे पाया गया स्थानी लोगों ने घायल को देखा और इसकी सूशना पुलिस को दी सूशना पाकर पुलिस मौके पर पहुँचे और घायल को इलाज के लिए MGM अस्पताल पहुँचाया मिली जानकारी के अनुसार घायल गौस नगर टावर लाइन के पास रहने वाला है वा साकची में दरजी का काम करता था वा किसी काम से जा रहा था तभी रास्ते वेक युवक ने उसे रोका और रुपे चिनने का प्रयास किया विरोध करने पर युवक ने रौट से सिर्फ पर हमला कर घायल कर दिया और 120 रुपे लूट कर फराद हो गया और घायल की सिर्फ पर गंभी चोटे आए हैं किलार पुलिस मामले की जाच कर रही है क्या बताया कि क्या हुआ इसके साब क्या मार्पेट पैसा साब इची नहीं है अभी चांच चल था नहीं अभी चांच कर दा अब लोग का रहते का है क्या हुआ था पता ही तो जो यह ना और ते नहीं हम परिशान ओगे इस लोग तो दरवाजर को ज़र से विदा मारना कंद किया वी पैसा चोड़ी को लो माना सुरू कर दिया को लोग को ही हो को लोग नाम क्या है हमारा प्रोसी वह तह ना मोलो के क्या है नाम कंद को या अजमी आ रहा है अच्छा कितना पैसा चीला थे जादा पैसा नहीं कर दी जादा जादा पैसा आप वहां क्या कर रहता है अपना घर है वो घर में सो रहे हैं इसा इस इंशाकर से जुड़ी तमाम स्वानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जीवियन 24